Hello everyone, how are you? I am Shivam Pandey and you are watching the Blink. So U P government ने एक नई लिकर पॉलिसी रिलीज़ करी है एंड मुझे पर्सनली वो लिकर पॉलिसी काफ़ी पसंद आई, तो मैंने सोचा इसके बारे में एक वीडियो बनाकर आपको भी एजुकेट करूं और बताऊं कि लिकर पॉलिसी की इस वक्त हमारे देश में क्यों ज़रूरत है और सिर्फ यूपी में ही नहीं पूरे इंडिया में क्यों ज़रूरत है। तो पहले थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं। क्या है कि इंडिया में लिकर कंजप्शन अगर बाकी दुनिया से हम आ, उसको कंपेयर करें तो इंडिया का liquor consumption six litres per adult per year है ऑन एन एवरेज। मतलब ऑन एन एवरेज इंडिया में six litres per adult per year liquor खर्च होता है। इसको अगर दूसरे देशों से हम मिलाएं तो यूएस में करीब नाइन पॉइंट एट लीटर्स या कह ले तो ten litres ten litres per adult per year U S का लिकर कंजप्शन है। इंडिया का सिक्स लीटर्स है, यूएस का टेन लीटर्स है। यूरोप की कंट्रीज से अगर European Union से अगर हम कंपेयर करें तो वहाँ पे कुछ कुछ कंट्रीज़ में ट्वेल्व लीटर्स तक चले जाता है, twelve litres per adult per year. और चाइना की अगर हम कंपैरिजन करें तो चाइना में भी करीब eight litres per adult per year वहाँ का लिकर कंजम्पशन है। तो इसके हिसाब से हमें समझ आता है कि इंडिया का लिकर कंजम्पशन इन लोगों के कंपैरिजन में काफ़ी लो है। बट खुश होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इंडिया में अगर alcohol रिलेटेड डेथ की बात करें तो इंडिया में alcohol related death W H O के मुताबिक दो हज़ार अठारह में करीब two point six lakh deaths per year हुई थी और यही एवरेज रहता है हमेशा, करीब ढाई लाख डेथ्स पर ईयर इंडिया में alcohol की वजह से होती है। इसको अगर इसको अगर हम दूसरे देशों से कंपेयर करें तो यूएस में ninety five thousand deaths per year alcohol के ओवर एक्सप्लॉयटेशन या ओवर यूज से, ओवरडोज से होती है। तो यूएस में नाइन्टी फाइव थाउजेंड और इंडिया में टू पॉइंट फाइव लाख। और ये बाकी दुनिया के मुकाबले अगर हम बड़ी इकोनॉमीज़ की बात करें तो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा है। ऑफ कोर्स अफ्रीका और दूसरे कुछ ऐसे गरीब नेशन हैं जहाँ पर इससे भी ज़्यादा है, बट अगर हम अपने की अपने आप की तुलना यूएस और चाइना और यूके से कर रहे हैं तो alcohol रिलेटेड डेथ में भी हमें अपनी तुलना यूएस, यूके और चाइना से ही करनी चाहिए। तो इस मामले में इंडिया काफ़ी आगे है। अब ये जो नया लिकर पॉलिसी है वो इसी प्रॉब्लम को ख़त्म करने की तरफ काम करता है। कैसे, वो मैं समझाता हूँ। इंडिया में इतनी डेथ ज़्यादा क्यों है, उसके दो कारण हैं। पहला, इसका एक मेन कारण है, मेन कारण यह है कि इंडिया की ड्रिंकिंग हैबिट बेकार है। हमारी जो ड्रिंकिंग हैबिट है, जिस तरह से इंडिया लिकर कंज्यूम करता है वो काफ़ी ख़राब है, और वो ख़राब हो है भी इसलिए भी है क्योंकि अब तक इस पर ज़्यादा ध्यान दिया नहीं गया है। तो ये कैसे ख़राब है, उसके दो पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट ये है कि इंडियंस हार्ड लिकर पर ज़्यादा फोकस करते हैं, ना कि सॉफ्ट लिकर पर। अब हार्ड लिकर और सॉफ्ट लिकर क्या है, तो अगर मैं बताऊं आपको, हार्ड लिकर मतलब विस्की और वोडका, ऐसी चीज़ें जिसमें कि alcohol alcohol कंटेंट ज़्यादा है, alcohol परसेंटेज ज़्यादा है, वो हार्ड लिकर में आती हैं। और ऐसे ऐसे लिक्विड्स जिसमें कि alcohol कंटेंट कम है, लेस देन फाइव परसेंट है या फाइव परसेंट है, जैसे कि बियर, वो सॉफ्ट लिकर में आता है। इंडियंस का ज़्यादा जोर हार्ड लिकर पे होता है, लोग विस्की और वोडका ज़्यादा पीते हैं इंस्टेड ऑफ बियर। और एक तो पहला रीज़न ये है ज़्यादा डेथ्स का और ज़्यादा ख़राब हेल्थ का लिकर का, क्योंकि हम हार्ड लिकर पे ज़्यादा फोकस करते हैं। और दूसरा है कंट्री मेड लिकर, जो कंट्री मेड लिकर बाहर भी है, लेकिन हमारे यहाँ जो कंट्री मेड लिकर है वो काफ़ी टॉक्सिक है, क्योंकि उसके ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं है। वो किस तरह से आप जाओगे, यू पी के कई गांव हैं, मध्य प्रदेश के कई गांव हैं, और काफ़ी ऐसे स्टेट्स में, कई बिहार में ऐसे छोटे मोटे गांव हैं, अब हालांकि अब बंद हो गए हैं वहाँ बैन होने के बाद, बट झारखंड में ऐसे कई छोटे मोटे गाँव हैं जहाँ पर पता नहीं किन प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल करके बहुत ही ख़राब क्वालिटी की लिकर बनाई जाती है। और आप आए दिन उठते हैं सुबह पेपर में न्यूज़ देखते हैं कि आज बारह लोग मर गए, आज बीस लोग मर गए, बेकार लिकर लिकर पी के, कभी कभी इथेनॉल पी के मर जाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है alcohol रिलेटेड डेथ्स का कि हमारी जो कंट्री मेड लिकर है वो काफ़ी टॉक्सिक है, वो उसके ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं है। अब ये जो दो प्रॉब्लम मैंने आपको बताई, पहली हार्ड लिकर पर ज़्यादा फोकस होने का और दूसरा कंट्री मेड लिकर का टॉक्सिक होने का, इन्हीं दोनों प्रॉब्लम्स को काउंटर करने के लिए यू पी गवर्नमेंट ये नया लिकर पॉलिसी लेकर आई है। इसमें होता है क्या, मैं आपको बताता हूँ। पहले चीज़ तो ये है कि बियर को अभी फर्स्ट अप्रैल, मतलब आज मैं जब ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तो फर्स्ट अप्रैल है, मतलब कल से बियर बीस रुपये सस्ता हो जाएगा, ट्वेंटी रुपीज़ सस्ता हो जाएगा, और विस्की वोडका जो हार्ड लिकर है वो फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट महंगा हो जाएगा। तो विस्की अगर महंगा हो गया और बियर सस्ता हो गया तो ऑब्वियसली लोग बियर की तरफ ज़्यादा फोकस करेंगे। तो इससे ये लोग गवर्नमेंट हार्ड लिकर से फोकस शिफ्ट करके सॉफ्ट लिकर की तरफ लेकर आना चाह रही है, बियर को प्रमोट कर रही है, सॉफ्ट लिकर को प्रमोट कर रही है। पहली प्रॉब्लम इस तरह से काउंटर कर रही है। और दूसरी प्रॉब्लम माइक्रो ब्रूरीज से काउंटर कर रही है। कंट्री मेड लिकर की जगह पर गवर्नमेंट माइक्रो ब्रूरीज प्रमोट करेगी। अब माइक्रो ब्रूरीज क्या होता है, ये जो आपकी विस्कीज़ हैं और जितनी भी लार्ज ब्रांड्स हैं, ये जो बनती है विस्की बनती है, उन्हें ब्रूरी ब्रूरी कहते हैं, जहाँ पर ये बनती हैं। ऐसे ही एक माइक्रो ब्रूरी होती है जहाँ पे बहुत ही छोटे अमाउंट में लिकर बनती है, कंट्री मेड, मतलब जि, जितना अमाउंट एक गांव में बन सकता है उत, उतने अमाउंट पर माइक्रो ब्रूरी में लिकर बनाई जाती है। ये हमारे देश में बहुत कम जगह है, अभी ज़्यादातर बड़े बड़े मेजर सिटीज़, मेट्रो सिटीज़ में ही है, दिल्ली में है, बेंगलोर में है, लेकिन ज़्यादा जगह नहीं है। यू पी गवर्नमेंट इसको प्रमोट करना चाह रही है ताकि अच्छे अच्छी क्वालिटी की लिकर गाँव में भी बनाई जा सके। तो इस दो तरह से इसको काउंटर किया जा रहा है। एक बात मैं आपको और बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप पूछें कि बियर लोग क्यों, इसमें क्वेश्चन बनता है कि हम इंडियंस हार्ड लिकर पर क्यों ज़्यादा फोकस करते हैं, सॉफ्ट लिकर पे क्यों नहीं करते हैं हमेशा से ही, तो इसके पीछे का बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, ज़्यादा मुझे नहीं पता, लेकिन एक रीज़न मेरे को जो दिखता है सामने वो ये है कि इसमें कॉस्ट का इशू है।
हमारे यहाँ विस्की सस्ती है, बियर महंगा है। अब आप बोलेंगे कि नहीं विस्की तो फोर मतलब कुछ चार सौ रुपये तक में विस्की आती है और बियर सौ रुपये तक में मिल जाती है, तो वो कैसे सस्ती हुई? मैं आपको इसका मैथ समझाता हूँ। इंडिया में विस्की फोर हंड्रेड रुपीज़ में आपको सेवन हंड्रेड ट्वेंटी मतलब सात सौ बीस मिलीलीटर विस्की, सात सौ बीस मिलीलीटर की विस्की की बॉटल आपको चार सौ रुपये मिलती है। मतलब सौ रुपये में एक सौ अस्सी एम एल विस्की आपको मिल रही है। यह याद रखना कि सौ रुपये में एक सौ अस्सी एम एल मिल रही है विस्की, और बियर सौ रुपये में साढ़े छः सौ एम एल मिलती है, ऑब्वियसली ज़्यादा है। लेकिन विस्की में alcohol कंटेंट चालीस परसेंट होता है, मतलब एक सौ अस्सी एम एल विस्की में करीब बहत्तर एम एल alcohol है, तो सौ रुपये में आपको बहत्तर एम एल alcohol मिल रही है। और बियर की अगर बात करें तो बियर में सिर्फ पाँच परसेंट होता है, वहाँ चालीस परसेंट, यहाँ सिर्फ पाँच परसेंट। तो इसलिए आपको छह सौ पचास एम एल alcohol बियर में भी सिर्फ और सिर्फ बत्तीस या तैंतीस परसेंट alcohol मिलता है। तो बियर में आपको सौ रुपये में तैंतीस परसेंट alcohol मिलता है और विस्की में आपको सौ रुपये में बहत्तर एम एल alcohol मिलता है। तो लोग और इंडियंस मैथ मैथ्स में काफ़ी अच्छे हैं वर्ल्ड वाइड, तो इंडियंस ने ये गणित पहले से ही डिस्कवर कर लिया है, तो वो लोग विस्की में ज़्यादा इन्वेस्ट करना सही समझते हैं, और क्योंकि उसमें alcohol ज़्यादा है। अब यूपी गवर्नमेंट ने ये नया लिकर पॉलिसी ला करके इसी चीज़ को काउंटर करना चाहा है। इन लोगों ने बियर को सस्ता कर दिया है बीस रुपये और विस्की को साथ ही साथ बढ़ा भी दिया है। अगर सिर्फ बियर को सस्ता करते तो भी इनके लिए बियर महंगी ही होती और विस्की तब भी सस्ती होती, लेकिन विस्की को भी महंगा कर दिया है, तो अब बियर ज़्यादा सस्ती हो गई है, विस्की थोड़ी ज़्यादा महंगी हो गई है। तो अब देखते हैं शायद से, मतलब जहाँ तक मुझे लग रहा है ऐसा होगा कि अब इंडियंस बियर की तरफ ज़्यादा फोकस करेंगे, ना कि हार्ड लिकर की तरफ, अपने हेल्थ को भी ज़्यादा प्रायोरिटी देंगे। तो मेरे हिसाब से यूपी गवर्नमेंट का ये liquor policy ten on ten है, काफ़ी अच्छी है। और अगर ये यूपी में अगले दो तीन साल में हम देखेंगे, दो तीन साल में अगर ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करती है और रिजल्ट्स इसके अच्छे आते हैं तो श्योरली इसे पूरे देश में लागू होना चाहिए। मेरे चैनल पर आपको हर इम्पॉर्टेंट मुद्दे पर जो मुझे इम्पॉर्टेंट लगेगा और मुझे लगेगा कि आपको जानना चाहिए, उस पर आई टू I talk वाली वीडियो मिलेगी। तो अगर आपको ये कंसेप्ट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें और मुझे बताएं कि आपको ये चीज़ पसंद आई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।